मैं आपसे दर्खास करूँगा चपल पहन लीजिये और नंगे पैर मत घूमिये कब आया तो आपको एक होना पड़ेगा and I'm supporting इम्रान खाने आज लाहर में इम्रान की पार्टी पीटी आई का जलसा होगी पाकिस्तान के अलगल एक लाकों से एक बार फिर इम्रान समर्थक ला कार अक्षे कुमार भी चुपना रह सके और वो भी बोल उठे के इतनी रुकाउटों के बावजूत ये लड़का किस तरहा सड़कों पर दोड़कर इम्रान खान के जलसे में पहुचने की कोशिश कर रहा है जैसे ही ये वीडियो सोशल मेडिया पर वायल हुई तो इंडिय इंडिया न्यूस चैनल भी इम्रान खान के जलसे की तारीफ के बहर ना रह सका कि किस तरहां ये बंदा जेल में बैठ कर इतनी अवाम को एक जगा पे अकठा कर दिया है और इंडिया न्यूस चैनल ने यहां तक के दिया के शबाज शरीफ हकुमत का तखता उलटने वाला ह है पूरी हिनान कुन वीडियो हम आप से शेयर कर रहे हैं इसलिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखें जरिये शेवास सरकार ने इमरान को बेदखल कर सब्ता हासल की थी एक बार फिर पाकिस्तान में वही हालात बन रही है ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान में जल्दी शेवास शरीफ की विदाई तै है नाजरी पाकिस्तान तरीके इंसाफ का लहौल का जल्सा आखिर हो गया इतने छोटे नोटिस के उपर आज तक कोई पुलिटिकल पार्टी इतना बड़ा जल्सा नहीं कर सकी और मुझे नहीं लगता कि कोई दुबारा ये रिकॉर्ड तोड़ सकेगा कई कई दिनों के लोग या पजाब गर्मिन्ट के लोग वो जो मरसी कहते ने कि जी फलाप हो गया ये नहीं था वो नहीं था अधेरे के अंदर लोग खड़े में है जल्सा चल रहा है लोग अधेरे में खड़े में है मुबाईल फोन के अपनी टॉट्चें जो आउन कर रहे है जल्से के अंदर इमरान खान नहीं है ये सबसे बड़ा फैक्टर आपको भी आवाज उठानी पड़ेगी अच्छे इंसान के साथ हमेशा ऐसे होता है इमरान खान के लिए सब को एक होना पड़ेगा एंड आइम सपोर्टिंग इमरान खान अक्षे कुमार का ये कहना था कि ऐसा जोश और महुबत मैंने कभी नहीं देखी ये एक लड़का बगैर चपलो के किस तरहां जल्से पर जाने के लिए बाग रहा है इस कदर महुबत किसी लिडर की मैंने आवाम के दिल में पहली दफ़ा देखी है जो जेल में बैक भी हकूमत की बन्यादे हिला रहा है दोस्तों आपको इन सब के बारे में क्या कहना है आपको ये वीडियो कैसी लेगी अप्टी किम्ती राइका इजहार कमें सेक्शन में करें वीडियो पसंदे तो लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें